हाय फ्रेंड्स, ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये video income tax return filing से जुड़ा हुआ है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, फाइनेंशियल ईयर 22-23 की Income Tax Return की डेट 31 जुलाई है, जो कि बहुत ही नज़दीक है और आज अब से कुछ दिनों में हम सभी अपनी Income Tax Return फाइल करेंगे। अगर हमने ये वीडियो ध्यान से नहीं देखा तो हमें Income Tax नोटिस आ सकता है, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि कम हम कुछ इन्फॉर्मेशन Income Tax Return में फ़ाइल ना करें या करेक्टली शेयर ना कर सकें करें। जैसे कि मैं एग्जांपल लेता हूँ, किसी आदमी के पास 10 बैंक अकाउंट है और हर बैंक अकाउंट में उसे सेविंग बैंक का interest आता है, लेकिन वो Income Tax Return फाइल करते समय सिर्फ तीन बैंक अकाउंट का सेविंग interest शो करता है और बाकी सात को इग्नोर कर देता है। तो क्या आप जानते हैं कि income tax return income tax office office के पास आपके सभी टेन अकाउंट्स की डिटेल है और उन्हें ये भी पता है कि आपको किस अकाउंट में कितना सेविंग का interest मिला है। चौंक गए ना आप? तो आपको ये वीडियो ज़रूर लास्ट तक देखना है। एक और एग्जाम्पल मैं लूँगा, किसी ने अपनी इमूवेबल प्रॉपर्टी 25 या 30 लाख रुपए में बेच दी और उससे उसको कैपिटल गेन भी हुआ, लेकिन उसने ये इन्फॉर्मेशन Income Tax Return में शेयर नहीं की या फाइल नहीं की, क्योंकि उसने सोचा ये बहुत ही कम अमाउंट की प्रॉपर्टी थी तो मैं इसे इग्नोर कर देता हूँ। लेकिन आपको ये जानकर सरप्राइज़ होगा कि ये इन्फॉर्मेशन भी आपकी Income Tax डिपार्टमेंट के पास है और वो इसे ट्रैक करके आपको नोटिस भेज सकते हैं यदि आपने ये डिटेल आपके Income Tax Return में नहीं दिखाई। तो आप ये वीडियो पूरा देखिएगा, तभी आपको समझ आएगा कि ये सारी इन्फॉर्मेशन Income Tax डिपार्टमेंट के पास कहाँ से आती है और कैसे वो ट्रैक कर सकते हैं। यदि आपने करेक्टली अपना Income Tax Return फाइल नहीं किया तो आपको डिमांड नोटिस आना पक्का है। और पुराने समय में भी, पिछले साल में भी हमने देखा है कि बहुत ही ज़्यादा Income Tax नोटिस इशू किए गए हैं, जहां फॉर्म 26 AS और आपका आईटीआर और annual information summary मैच नहीं करती। तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखिएगा, जिससे आप ये जान पाएँ कि आप कैसे Income Tax नोटिस से बच सकते हैं। दोस्तों, फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को Income Tax साइट एक्सेस करना होगा, जो है www.incometax.gov.in, जैसा कि स्क्रीन पर डिस्प्ले किया हुआ है। इसमें आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, पहला लॉगिन, दूसरा रजिस्टर। यदि आपका अकाउंट Income Tax की साइट पर पहले से बना हुआ है तो आपको लॉगिन करना है। अगर आपका अकाउंट क्रिएटेड नहीं है तो आपको रजिस्टर करना है। रजिस्टर करने के लिए आपको आपका pan नंबर और कुछ डिटेल्स जैसे कि फ़ोन नंबर, ईमेल एक्सेट्रा डालनी होंगी और पासवर्ड क्रिएट करना होगा। आपको दोनों ईमेल और मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजे जाएंगे जो आपको उसमें डालने होंगे फॉर अकाउंट क्रिएशन। रजिस्टर करने के बाद आप साइट पर लॉगिन कर सकते हैं। उसके लिए आपको pan नंबर और पासवर्ड चाहिए होगा। लॉगिन करने के बाद आपको ये स्क्रीन डिस्प्ले होगी जिसमें आपको मेन बटन डिस्प्ले होंगे जैसे dashboard, e file, authorise partner. सबसे पहले हम जानेंगे कि हम फॉर्म 26 कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए आपको ई फाइल ऑप्शन में क्लिक करना होगा और उसके बाद व्यू फॉर्म 26 AS पर क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको जैसा कि स्क्रीन पर दिखाया गया है सारे इंस्ट्रक्शंस फॉलो। आप फॉर्म 26 AS स्क्रीन पर डिस्प्ले भी कर सकते हैं या पीडीएफ में डाउनलोड भी कर सकते हैं। फॉर्म 26 AS में आपको आपकी फुल ईयर की डिटेल दिखाई देंगी, जैसा salary, TDS, FD interest etcetera. Annual information statement देखने के लिए आपको ई फाइल ऑप्शन में जाकर उसके बाद क्लिक ऑन व्यू AIS जैसा कि स्क्रीन पर दिखाया गया है करना है और आपको सारी इंस्ट्रक्शन फॉलो करनी है। अब आपको ये स्क्रीन दिखाई देगी जिस पर दो ऑप्शन होंगे, इंस्ट्रक्शंस और AIS। अब आपको AIS पर क्लिक करना है। अब आप दो ऑप्शन TIS और AIS दिखाई देंगे। TIS आपको समरी दिखाता है, AIS आपको सारी इन्फॉर्मेशन डिटेल में दिखाता है। अब आप TIS पर क्लिक करें जैसा कि स्क्रीन पर दिखाया गया है। ये आपको आपकी सभी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन की समरी दिखाता है। For example salary, interest on saving account from all bank accounts, interest on deposits. ये सभी इंफॉर्मेशन गवर्नमेंट को बैंक और बाकी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन ने सप्लाई की होती हैं और गवर्नमेंट के पास आपकी सभी इंफॉर्मेशन होती है। अब आपको AIS पर क्लिक करना है जिसमें आपको पांच ऑप्शन दिखाई देते हैं। TDS, TS, TCS information, second SFT information, third payment of taxes, fourth demand and refund, fifth other information, mostly GST sale, GST purchases related. First option TDS TCS में आपको जितना भी TDS TCS deduct हुआ है वो सब डिस्प्ले होता है, जो आपको फॉर्म 26 AS से मैच करना होता है। सेकंड ऑप्शन में जो कि है SFT, specified financial transaction, उसकी इंफॉर्मेशन दिखाता है। इस ऑप्शन में 50 फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन तक शो कर सकते हैं, जैसे interest on saving account, dividend income, interest on FD, purchase of immovable property, purchase of mutual fund, credit card expenses etcetera. Cash deposit and cash withdrawal etcetera information ये भी इस इंफॉर्मेशन में दिखाई दे सकती है जो बैंक Income Tax डिपार्टमेंट को सप्लाई करते हैं। पूरी 50 ट्रांजैक्शन की कंप्लीट लिस्ट मैंने इस वीडियो के अंत में दिखाया हुआ है, तो आप उसे देख सकते हैं कि कौन-कौन सी 50 ट्रांजैक्शन हैं जो यहाँ पर कवर हो सकती हैं। इसके बाद जो थर्ड ऑप्शन है AIS में वो है पेमेंट ऑफ टैक्सेस। उसमें आपने ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर जो भी टैक्सेस पे किए हैं, जैसे advance tax, self assessment tax, वो डिस्प्ले होते हैं। फोर्थ ऑप्शन जो कि है डिमांड एंड refund, इसमें वो इन्फॉर्मेशन डिस्प्ले होती है जिसमें अगर आपको ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर कोई डिमांड रेस की गई हो या आपको कोई refund आया हो तो वो यहाँ पर डिस्प्ले होगा। इसके बाद लास्ट और फिफ्थ ऑप्शन है जो कि Other information.
इसमें मोस्टली जीएसटी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दिखाई देती है। यदि आप जीएसटी में रजिस्टर्ड हैं तो आपकी जीएसटी टर्नओवर दिखाई देगी और आपने कहाँ से जीएसटी परचेजेज ली हैं उस उन सब की इन्फॉर्मेशन यहाँ डिस्प्ले होती है। मैंने इन सभी annual information statement, tax payer information summary, form 26 A S और इन सब की इम्पोर्टेंस, इन सभी की इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में दी हुई है। आप इसे पढ़ सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन गेन कर सकते हैं। ये जैसा कि मैंने वीडियो में पहले कहा था, complete list of Punjab 50 transaction है जो AIS में डिस्प्ले हो सकती हैं। आपकी सभी financial information A I S, T I S, form 26 A S match करनी होंगी और जहां भी आपको लगे कि इन्फॉर्मेशन AIS या tis में गलत है तो आपको वहां मार्क करना होगा कि ये इन्फॉर्मेशन इनकरेक्ट है। वहां आपको ऑप्शन मिल जाएगा, जब आप किसी आइटम पे क्लिक करेंगे तो आप वहां पर मार्क कर सकते हैं कि इन्फॉर्मेशन करेक्ट है या इनकरेक्ट। तो ये बहुत ही ज़रूरी इन्फॉर्मेशन है जो आपको हर हालत में मैच करना होगा। अदरवाइज़ क्या हो सकता है कि अगर कोई भी इन्फॉर्मेशन फॉर्म 26 AS और AIS, tis में मैच नहीं होगी तो आपको कल डिमांड नोटिस या कोई डिफेक्टिव रिटर्न का नोटिस आ सकता है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप ये वीडियो अपने दोस्तों और रिलेटिव्स के साथ शेयर करें, जिससे वो ये सभी इन्फॉर्मेशन जान सकें और अपना income tax return correctly file कर सकें। इसके बाद मैं आपसे वही दो बातें कहना चाहूँगा कि पहला कि आप अपनी हेल्थ का ध्यान रखें, रोज़ अपनी एक्सरसाइज वॉकिंग के लिए टाइम निकालें। दूसरा, रोज़ एक अच्छा काम ज़रूर करें। मैं आपके लिए ऐसे वीडियो लाता रहूँगा। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आ रहे हैं और आप अपनी फाइनेंशियल नॉलेज बढ़ा रहे हैं। मैंने पहले भी फाइनेंस टॉपिक पर बहुत सारे वीडियो बनाई हैं जिसे आप देख सकते हैं और अपनी नॉलेज बढ़ा सकते हैं। Thank you so much.